जय हिंद जय भारत दोस्तों, आज हम आपको यहाँ पर बताने क्या वाले हैं, आप आसानी से देखिए vayu Kahan kahan upsthit hai. तो गाइस यहाँ पर यही आज बताने वाले हैं और साथ ही यहाँ पर मैं बताऊंगा वायु के कार्य। तो गाइस वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो चलिए वीडियो को करते हैं शुरू, और वो भी बिना किसी देरी के। तो आइए दोस्तों अब हम समझते हैं कि vayu Kahan kahan upsthit hai. तो आपके सामने जो यहाँ पर डिफिनेशन है, जो परिभाषा है, बहुत ही आसान है कि मैंने लिख क्या रखा है कि वायु ना वो हर जगह उपस्थित है। आप जहाँ चाहेंगे ना वहाँ पर हमारा वायु उपस्थित है, ठीक है, यानी मौजूद है। ओके, क्या बात मेरी यह समझ आई कि नहीं आई? और चलिए अब समझते हैं वायु के कार्य, कि वायु के कार्य क्या-क्या हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप आसानी से देख सकते हैं वायु के कार्य, और वायु का जो कार्य क्या है, अनेक कार्य है, यानी अन्य कार्य है। तो आप यहाँ पर पेन और कॉपी लेकर तैयार हो जाइए और वीडियो को रोकिएगा और यहाँ पर स्क्रीनशॉट लेने का प्रयास कीजिए। तो साथ ही अगर आप यहाँ पर आसानी से देखेंगे तो बहुत ही आसानी से लिखा क्या हुआ है कि बाद सॉरी यहाँ पर लिखा हुआ है कि वायु बादल को एक जगह से दूसरी जगह जाती है, जिससे विभिन्न स्थानों पर बारिश होती है। कहने का मतलब ये है कि हमारा जो वायु होती है ना, वो बादल को एक जगह से दूसरी जगह भेज देती है, जिससे हमारा क्या होता है कि हर जगह यानी विभिन्न जगह हमारा बारिश होता है। क्या यह बात बहुत ही आसानी से आप समझ पाएँ? अब हम चलिए समझते हैं अगला बात कि अगला बात आखिर है क्या। तो यहाँ पर आप समझेंगे तो बहुत ही आसानी से आपको दिख क्या रहा है कि यह पौधों के बीजों को इधर उधर फैलाने में सहायक होती है। कहने का मतलब यह है कि हमारे जो पादप के बीज होते हैं ना, उनको भी हवा हमारा क्या करता है, एक जगह से दूसरे जगह यहाँ पर फैला देता है, इसलिए हमारा क्या है, वायु सहायक है। ओके, तो आप इजीली यहाँ पर समझ सकते हैं। और अगला जो हमारा आता है वो आता है इजीली आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि यह पंछी जैसे आप चमगादड़ एवं कीटों को उड़ने में यहाँ पर मदद करती है। जी गाइस, हमारा वायु होता है बहुत ही हर कार्य में यह क्या होता है, जरूरी होता है। तो वायु के आप कार्य समझ ही सकते हैं। तो यहाँ पर अगला जो कार्य है हमारा वायु के, आप यहाँ पर देखिए तो अगला जो हमारा कार्य है वह क्या है कि यह अन्य कणों को भूसा से अलग करने में सहाय सहायता कर दे। कहने का मतलब यह है कि जैसे कोई भी अनाज होता है उसमें तो भूसा होते ही होते हैं, तो उनको भूसा को अलग करने में भी क्या होती है, सहायता होती है। जैसे अपने घरों में पंखा के द्वारा आप, जैसे आपके घरों में या अगल बगल देखे होंगे तो आपको पंखे के जरिए वहाँ पर भूसा को अलग किया जाता है। तो पंखा क्या देता है, तो गाइस आपको पता ही है कि पंखा हमारा हवा देता है। तो हवा यानी कह सकते हैं वायु, उससे क्या किया जाता है कि भूसों को यहाँ पर अलग किया जाता है, इसलिए अन्य कणों को क्या किया जाता है, वायु के द्वारा यहाँ पर अलग कर दिया जाता है। तो ये आपको वायु के कार्य है। और अंतिम हमारा आ जाता है, आप यहाँ पर इजीली देख सकते हैं वो क्या है कि यह नावों को खेने यानी उसको दौड़ाने में मदद करता है। और जैसे आप देख सकते हैं ग्लाइडर, पैराशूट तथा हवाई जहाज को चलाने में भी यह सहायता करती है हमारा वायु। तो ये थी आज की छोटी मोटी जानकारियाँ। ये जानकारी से अगर आपको थोड़ा सा भी कुछ सीख मिला हो तो यार वीडियो को लाइक कर देना। और वायु के बहुत सारे कार्य हैं, पर यहाँ पर मैं जितना बताया हूँ उतना काफ़ी है। तो क्या आपको मेरी बात समझ आई? अगर यार वीडियो समझ आ गई हो तो यार नीचे ज़रूर लिखना। मिलता है आपका भाई एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए यार बने रहो और जुड़े रहे।